Welcome back everyone, welcome to civil services study. Question number one है, कौन सा भोजन तुरंत शक्ति प्रदान करता है? कौन सा भोजन है? देखिए जो इमीडिएट एनर्जी देगा इनमें से वो होगा ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या है? कार्बोहाइड्रेट है ना, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। तो ग्लूकोज को देखिए सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है और यह जल में बिल्कुल घुलनशील है। इसका रासायनिक सूत्र सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स है। स्वाद में मीठा होता है तथा सजीवों की कोशिकाओं के लिए ऊर्जा का सर्वप्रमुख स्रोत है। पारिवारिक सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला है, हाँ सॉरी, परिवार सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला है। किसने कहा था ये? किसने कहा था ये? ये कहा था अरस्तु ने। किसने कहा था? अरस्तु ने, एरिस्टोटल ने। अरस्तु के गुरु कौन है? प्लेटो। तो अरस्तु ने कहा था परिवार सामाजिक जीवन के प्रथम पाठशाला है कि प्रथम पाठशाला है। अपने गुरु प्लेटो के विपरीत अरस्तु जो था वो निजी परिवार व्यवस्था में विश्वास रखता था, मतलब निजी परिवार का समर्थक था। नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से किस में कार्बन नहीं पाया जाता? इनमें से किस में जो कार्बन है वो नहीं पाया जाता? देखिए डायमंड, हीरा, ग्रेफाइट, इन डायमंड में भी कार्बन होता है, ग्रेफाइट में भी कार्बन, कोयले में तो होता ही होता है, तो इन सभी में पाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। देखिए भूपर्पटी तथा वायुमंडल में जो कार्बन है विभिन्न रूपों में पाया जाता है, जैसे कार्बोनेट के रूप में, हाइड्रोजन कार्बोनेट के रूप में, कोयला या पेट्रोलियम के रूप में। हीरा एवं ग्रेफाइट भी कार्बन के परमाणु से ही बने हैं, तो ये सब बने हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में कृषि आयकर लगाया जा सकता है। भारत में कृषि आयकर किसके द्वारा लगाया जा सकता है? देखिए ये राज्य सरकारों द्वारा लगाया जा सकता है। किसके द्वारा? राज्य सरकारों द्वारा। भारत में कृषि आयकर या कृषि आय पर कर राज्य सरकार द्वारा लगाया जा सकता है, क्योंकि कृषि राज्य सूची का विषय है। भारत में अनेक राज्यों में कृषि को आयकर से मुक्त रखा गया है। राज्य सूची में उन्नीस ऐसे करों का उल्लेख है जिसे राज्य सरकारें लगाती हैं और वसूलती हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, थारू जनजाति के संदर्भ में एक असत्य है। थारू जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। थारू जनजाति उत्तराखंड के नैनीताल जिले से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के तराई क्षेत्र तक निवास करने वाली एक जनजाति है। यह हिंदुओं का कोई त्यौहार नहीं मनाती। यह किरात वंश से संबंधित जनजाति है। देखिए जो थारू जनजाति है दीपावली को शोक के रूप में बनाती है, बिल्कुल करेक्ट है। और यह उत्तराखंड के नैनीताल जिले से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के तराई क्षेत्र तक में निवास करती है, ये भी करेक्ट है। यह किरात वंश के वंशज हैं या फिर जनजाति है, भी करेक्ट है। यह हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाती है, सभी त्यौहार मनाती है, गलत है तीसरा स्टेटमेंट, तभी तो दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। तो बिल्कुल ये हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाती है, ऐसा नहीं है कि गलत स्टेटमेंट, बाकी तीनों करेक्ट है यहाँ पर। देखिए थारू जनजाति उत्तराखंड के नैनीताल जिले से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के तराई क्षेत्र में निवास करने वाली एक जनजाति है। ये हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं, सभी, और दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं, शोक पर्व के रूप में। यह किरात वंश के वंशज हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे पहले सोलर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया या प्रारंभ किया गया? कहाँ पर किया गया सबसे पहले? ये अलीगढ़ में प्रारंभ किया गया। कहाँ पर? अलीगढ़ में।
क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से मतलब इनमें से कौन सा जिला भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर जयपुर कहाँ कैपिटल है राजस्थान की, गोरखपुर यूपी है, किन्नौर हो जाएगा इसका आंसर हिमाचल प्रदेश। किन्नौर कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। तो किन्नौर जो है हिमाचल प्रदेश के नॉर्थ ईस्ट में स्थित एक जिला है, डिस्ट्रिक्ट है। इसका मुख्यालय रिकांगपिओ है। प्राकृतिक दृश्यावली से भरपूर इस जिले का, इस जिले की जो सीमा है वो तिब्बत से सटी हुई है, जो इसे सामरिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण बनाती है। क्वेश्चन नंबर एट है, वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट क्या है? पर्वत है, पठार है, पहाड़ियाँ हैं। यह है पठारों का ढलान। सॉरी फॉर दिस, पठारों नॉट पठानों, पठारों का ढलान है वेस्टर्न घाट। तो पश्चिमी घाट या फिर सह्याद्री पर्वत श्रेणी का विस्तार प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी तट के समानांतर उत्तर से दक्षिण लगभग 1600 किलोमीटर क्षेत्र में है। यह दक्कन के पठार के पश्चिमी भाग में स्थित है और इस क्षेत्र में कई पर्वत आपको मिलेंगे, पहाड़ियाँ, दर्रे आदि पाए जाते हैं और इसे प्रायद्वीपीय भारत का महान ढलान भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? ये सभी को पता होगा इसका आंसर, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। यह है गोपाल कृष्ण गोखले। कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। तो महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे और महात्मा गांधी ने गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक भी लिखी है। गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक लिखी। ये प्रकाशित कब हुई थी? 1955 में पहली बार प्रकाशित हुई थी यह। क्वेश्चन नंबर दस है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर है। देखिए ऋषिकेश तो उत्तराखंड उत्तर प्रदेश में है तो ये तो हो नहीं सकता। कौ, कौन सा है इसमें दक्षिण भारत का मैनचेस्टर? यह है कोयम्बटूर। कहाँ पर है कोयम्बटूर? कर्नाटक में। तो नीलगिरी की तराई में स्थित जो कोयम्बटूर है, सॉरी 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 तमिलनाडु राज्य का एक प्राचीन नगर है। वर्तमान में यह एक औद्योगिक नगरी के रूप में जाना जाता है। इसे अपने वस्त्र उद्योग के कारण दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। बेंगलुरु है कर्नाटक का कैपिटल, चेन्नई है तमिलनाडु का कैपिटल, ऋषिकेश है उत्तराखंड में और कोयम्बटूर भी तमिलनाडु में है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो बयालीसवां एक संविधान संशोधन हुआ था जिसके अंतर्गत मौलिक कर्तव्य को फोर्टी फोर के का भाग चार के का में रखा गया है। तो लोक संपत्ति की सुरक्षा करनी है मौलिक अधिकार है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना है मौलिक अधिकार है, हाँ सॉरी मौलिक कर्तव्य है। संविधान एवं उसके आदर्शों को अपने हृदय में संजोए रखना है, ये भी मौलिक कर्तव्य है। और लोक चुनावों में वोट डालना कोई भी मौलिक कर्तव्य नहीं है। जहाँ जहाँ मैंने इसमें मौलिक अधिकार का प्रयोग कर दिया है वो गलती है, मौलिक कर्तव्य बोला है। तो देखिए लोक चुनावों में वोट डालना ऐसा कहीं नहीं लिखा है संविधान में मौलिक कर्तव्य के रूप में, बाकी ये तीन करेक्ट हैं, तो फर्स्ट इसमें गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल राशि कौन सी है? देखिए, रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा निर्धारण है, तो ये तो होगा नहीं। और टेन डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार को अलग करता है, तो ये भी नहीं होगा। इसका आंसर हो जाएगा पाक जल संधि या पाक स्ट्रेट। तो समुद्र पार भारत की सर्वाधिक निकट जो सीमा है वो श्रीलंका है, जो पाक जलडमरू मध्य भूभाग द्वारा जो तमिलनाडु से पृथक होता है, यह श्रीलंका की खाड़ी को गल्फ ऑफ मन्नार से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इनमें से कोई एक यहाँ पर असत्य होगा। 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी और इस बैठक में सच्चिदानंद सहाय को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। 11 दिसंबर 1946 को, मतलब ठीक दो दिन बाद, तीसरे दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सर्वसम्मति से संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष, परमानेंट प्रेसिडेंट चुन लिया गया। इनमें से कोई नहीं, कोई गलत है क्या इनमें? देखिए, 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी, करेक्ट है। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सर्वसम्मति से इसका अध्यक्ष बनाया गया था, ये भी करेक्ट है। जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो सच्चिदानंद सिन्हा है, सहाय नहीं है। ये छोटी छोटी गलती सरनेम से भी हो सकती है, क्योंकि बड़ा ही नॉन इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था पहला अस्थायी अध्यक्ष 9 दिसंबर 1946 को, और दो दिन के गैप के बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया। नंबर फोर्टीन है, किसने बंगाल में स्थायी उपनिवेश की शुरुआत की? यह प्रश्न घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है। स्थायी उपनिवेश या स्थायी बंदोबस्त, या इसको बोला जाता है परमानेंट सेटलमेंट, किसने कहा था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था ये। तो स्थायी उपनिवेश या स्थायी बंदोबस्त या परमानेंट सेटलमेंट को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने प्रारंभ किया। यह भूकर व्यवस्था थी जो वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में लागू की गई। इस व्यवस्था में क्या हुआ था, जमीन का जो मालिकाना हक है वो जमींदारों को प्रदान कर दिया गया और जो किसान लोग थे उनकी हालत मात्र काश्तकार जितनी रह गई। तो इम्पोर्टेंट है स्थायी बंदोबस्त, जमींदारी। एक और देखिए, एक नाम तो हो गया इसका स्थायी उपनिवेश, दूसरा नाम या करके स्थायी बंदोबस्त या फिर परमानेंट सेटलमेंट या फिर जमींदारी व्यवस्था, किसी भी नाम से पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम किससे संबंधित है? सबको पता होगा इसका आंसर। देखिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो है वो भारत में गिरते हुए शिशु लिंगानुपात का समाधान एवं बालिकाओं को सशक्त बनाने से संबंधित है। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? 2015 में हरियाणा के पानीपत जिले से की थी प्रधानमंत्री जी ने। बीसीजी का टीका किसके विरुद्ध रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? किसके विरुद्ध प्रदान करता है इनमें से? देखिए, टीबी के विरुद्ध प्रदान करता है। ट्यूबरकुलोसिस किससे होता है? बैक्टीरिया से, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होता है और ये प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है, इसलिए इसको लेने पर टीबी नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इनमें से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों के रूप में कार्य करती है? मतलब इनमें से कौन सी ग्लैंड ऐसी है जो एंडोक्राइन और हेक्सोक्राइन ग्लैंड दोनों के रूप में कार्य करती है? यह है अग्नाशय, इसको बोला जाता है पेनक्रियाज।
तो जो अग्नाशय या पैनक्रियाज है वो यकृत मतलब अपने लिवर के बाद शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्लैंड है। पहली सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी है? लिवर है, लिवर। दूसरी कौन सी है? अग्नाशय है, इसको पैनक्रियाज बोलते हैं। और जो अग्नाशय या पैनक्रियाज है ये एक मिक्स्ड ग्लैंड है, मतलब मिश्रित ग्रंथि है। इसमें अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों कार्य होते हैं। इसकी लगभग 90% जो कोशिकाएं हैं वो बहिःस्रावी हैं और 10% कोशिकाएं वो अंतःस्रावी हैं, मतलब हेक्सोग्लैंड है 90% और जो 10% हैं वो एंडोक्राइन कोशिकाएं हैं। और पैनक्रियाज में या अग्नाशय में लैंगरहैंस की दीपिकाएँ पाई जाती हैं, जिनमें तीन सेल होती हैं, अल्फा सेल, बीटा सेल और गामा सेल। अल्फा सेल से निकलता है अल्फा सेल से निकलता है ग्लूकागॉन, बीटा सेल से निकलता है इंसुलिन और गामा सेल से निकलता है सोमेटोस्टेटिन। इन दोनों के नाम याद रखना और सबका फेवरेट है हर एग्जामिनर का ये इंसुलिन। इंसुलिन कहाँ से निकलता है? अग्नाशय से निकलता है। अग्नाशय में है क्या? लैंगरहैंस की दीपिकाएँ हैं और लैंगरहैंस की दीपिकाओं में एक सेल पाई जाती है, बीटा सेल, उससे निकलता है इंसुलिन। क्वेश्चन नंबर 18 है, भारत के संविधान का अनुच्छेद 243 निम्नलिखित में से किसकी व्याख्या करता है? देखिए मौलिक कर्तव्य की तो करेगा नहीं, क्योंकि ये इक्यावन ए से शुरू होकर के तक खत्म हो जाता है। ये करता है पंचायती राज प्रणाली की। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे बड़ा आकार किसका है? मतलब क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन इसमें सबसे बड़ा होगा? देखिए इसमें सबसे बड़ा पुदुचेरी है, पुदुचेरी है क्षेत्रफल की दृष्टि से। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के कारण एक बिल को प्रमाणित करता है। भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए एक बिल को प्रमाणित करता है। कौन प्रमाणित करता है? देखिए हाई कोर्ट का न्यायाधीश तो करेगा नहीं, राज्यपाल भी नहीं है, राज्य वित्त मंत्री भी नहीं करेगा, राज्य विधानसभा का अध्यक्ष करता है। तो ए हो गया इसका आंसर। तो सभी धन विधेयक वित्त विधेयक की श्रेणी में आते हैं, यद्यपि सभी धन विधेयक वित्त विधेयक होते हैं, किंतु सभी वित्त विधेयक जो होते हैं वो धन विधेयक नहीं होंगे। केवल वे वित्त विधेयक धन विधेयक होते हैं जिनका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 110 में किया गया है। धन विधेयक को लोकसभा अध्यक्ष द्वारा प्रमाणित किया जाता है, जबकि राज्य स्तर पर यह कार्य राज्य विधानसभा अध्यक्ष करेगा। तो 20 प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे। सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए Civil Services Study चैनल से। Thanks for watching this video. एक लाइक करना अगर वीडियो पसंद आती है तो। जितनी भी टेस्ट सीरीज इस चैनल पर चल रही हैं सबका लिंक Playlist में बना रखा है। धन्यवाद।